जय श्री राम दोस्तों, Binary Beaker में आपका स्वागत है। तो आज हम एक प्रॉब्लम सॉल्व करने जा रहे हैं LeetCode 81 search in rotated sorted array 2। LeetCode में ये प्रॉब्लम आपको मीडियम कैटेगरी के अंदर दिया गया है और मतलब आपके जितने भी अच्छे कंपनीज हो गए जैसे गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, एडोबी, ये सब कंपनीज में एज ए जब फ़ोन इंटरव्यू के time as a starter course के टाइप से ये प्रॉब्लम आपसे पूछ सकता है। प्रॉब्लम थोड़ा ट्विस्टेड टाइप का है बट मोर और लेस इजी है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि प्रॉब्लम क्या कह रहा है। There is an integer array num sorted in non-decreasing order, non-decreasing order, not necessarily with distinct values. Okay. Before being passed to your function, nums is rotated at an unknown pivot index k 0 to k2 nums dot length, such that the resulting array is nums k nums k plus 1 dot dot dot, and it is 0 indexed. Okay. So उसके बाद क्या पूछ रहा है, given the array nums after the rotation and an integer target, return true if target is in nums और false if it is not in nums. तो ठीक है, सवाल पढ़ के आपको जितना समझ में आया मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ। सोचिए कि एक एग्जांपल मैं गिवन ही है, वो एग्जांपल मैं आपको यहाँ पे से लेकर रहा हूँ। सोचिए कि मेरा इनिशियली मेरा मेरे पास एक एरे ऐसे गिवन, एरे के अंदर सात एलिमेंट्स हैं, two five six zero zero one two, ठीक है। तो बोल रहा है कि ये जो एरे है, अब इस एरे, ये एरे पहले सॉर्टेड था, सॉर्टेड इन द सेंस मतलब इस एरे का कुछ ऐसा था zero zero one two two five six, ये मेरा इनिशियल गिव इनिशियल एरे था ये, ठीक है। फिर इस इनिशियल एरे को उन्होंने क्या किया कि इसको कोई एक पॉइंट के बेसिस पे इसको यहाँ पे से रोटेट कर दिया। रोटेटेड मतलब इसको रोटेट करने के बाद, जैसे मतलब इसको ऐसे अगर हम रोटेट कर दें तो एरे क्या होगा मेरा two five six zero zero one two. तो ये जो two five six zero zero one two है ये बेसिकली इसी सॉर्टेड एरे का रोटेटेड वर्जन है जो मेरे को गिवन हुआ है। मेरे को ये गिवन नहीं है, मेरे को गिवन है ये, मतलब उसका रोटेटेड वर्जन गिवन है। क्लियर। अब मेरे से क्या पूछ रहा है कि अगर आपके पास ये रोटेटेड वर्जन गिवन है और उसके साथ एक टारगेट वैल्यू अगर दे दिया जाए या फिर आइटम आप बोल लो, जैसे सोचिए कि मैं बोल रहा हूँ कि टारगेट वैल्यू मेरा फाइव है, तो ये पूछ रहा है कि क्या इस रोटेटेड एरे के अंदर ये टारगेट वैल्यू प्रेजेंट है। अगर प्रेजेंट है तो प्रिंट ट्रू, अगर नहीं है तो प्रिंट फॉल्स। ओके, सिंपल सवाल है। मेरे पास एरे गिवन है जो कि एक रोटेटेडली रोटेटेड सॉर्टेड एरे है और मेरे पास एक टारगेट गिवन है। मेरे को सिंपल बाइनरी आउटपुट देना है कि अगर वो टारगेट प्रेजेंट है तो ट्रू आउटपुट देना होगा, अगर नहीं है तो फॉल्स आउटपुट देना होगा। ठीक है, I hope आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो हम अब बात कर लेते हैं कि इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें। तो देखिए, मैं अगर स्टेप बाय स्टेप प्रॉब्लम को अगर पढ़ने का कोशिश करूं, मेरा पैसा क्या बोला है कि एन इंटीजर एरे नाम sorted in non decreasing order. ठीक है, ये मेरा पहला लाइन है इस प्रॉब्लम का। तो इस प्रॉब्लम के पहले लाइन से मेरे को क्या समझ में आ रहा है, देखिए मेरे पास जो एरे है वो पक्का सॉर्टेड है। ठीक है, अब हम हमें हमेशा पता है कि अगर कहीं पे सॉर्टेड एरे की बात हो तो कहीं ना कहीं कुछ एल्गोरिदम्स में ये तीन एल्गोरिदम का कोई ना कोई तो काम आता ही आता है। पहला क्या होता है, टू पॉइंटर या तो यूज होगा, नहीं तो क्या यूज होगा, Binary Search यूज होगा, ठीक है, नहीं तो मर्ज सॉर्ट का मर्जिंग पार्ट यूज होगा। जनरली क्या होता है कि अगर आपके पास ऐसे गिवन है कि सॉर्टेड एरे, तो इन्हीं तीनों में से कोई ना एक कोई आपको सॉल्यूशन दे देता है बेसिकली प्रॉब्लम का। ठीक है, तो इस प्रॉब्लम में हम बेसिकली Binary Search का यूज करेंगे। Binary Search का यूज करने का क्या मतलब है, क्योंकि देखिए यहाँ पे हमको क्या फाइंड करना है, यहाँ पे हमको फाइंड करना है कि वो प्रेजेंट है कि नहीं। सॉर्टेड एरे के अंदर अगर मैं प्रॉब्लम को थोड़ा सिंप्लीफाइड करूँ, क्या बोल रहे हैं कि सॉर्टेड एरे के अंदर कोई आइटम प्रेजेंट है कि नहीं है। तो इसके लिए सबसे बेस्ट मेथड क्या है हमारे पास, Binary Search. ठीक है, लीनियर सर्च भी है लेकिन Binary Search उससे भी ऑप्टिमाइज्ड वर्जन है, कम टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है उसका। क्लियर। फिर हम देखते हैं कि प्रॉब्लम क्या कह रहा है। उसके बाद प्रॉब्लम बोल रहा है कि before being passed to a function num is rotated at an unknown pivot index की। तो हमको बेसिकली क्या बोल रहा है कि मेरे को डायरेक्टली सॉर्टेड एरे गिवन नहीं है, मेरे को क्या गिवन है, एक रोटेटेड इसका वर्जन गिवन है। तो अब मेरे को जब बोला कि रोटेटेड वर्जन से हम अल्टीमेटली कैसे रोटेटेड वर्जन, अगर आप एक सॉर्टेड एरे को अगर आप एक रोटेट कर लोगे, जैसे मेरे पास सोचिए कि कोई सॉर्टेड एरे ऐसा था one two three four five, इसको मैंने यहाँ से रोटेट कर दिया, यहाँ से अगर रोटेट कर दिया तो मेरा क्या होगा, फोर फाइव वन टू थ्री, मतलब ये तीनों आगे आ जाएगा और ये दोनों इस साइड आ जाएंगे। ठीक है, तो four five one two three. अब जाहिर सी बात है कि ये एरे तो मेरा सॉर्टेड है नहीं, ये एरे तो मेरा सॉर्टेड है नहीं, तो अगर ये मेरा सॉर्टेड नहीं है तो क्या इसके ऊपर मैं Binary Search यूज कर सकता हूँ? जब वो सॉर्टेड है ही नहीं तो मैं Binary Search काहे के लिए यूज करूँ, सीधी सी बात है। तो इसके ऊपर पक्का मैं लीनियर सर्च यूज कर सकता हूँ, इसके ऊपर मैं पक्का लीनियर सर्च यूज कर सकता हूँ। एक्चुअली तो मैं क्या एक्चुअली मैं क्या कह रहा हूँ कि अगर ये प्रॉब्लम हम अगर ऐसे सिंपल अगर पूछें कि ये प्रॉब्लम आपको क्या कह रहा है कि मेरे पास एक एरे गिवन है, डजेंट मैटर कि एरे का क्या स्ट्रक्चर है, मैं अगर एक ब्रूट फोर्स सॉल्यूशन की बात करूँ यहाँ पे, ठीक है, ब्रूट फोर्स सॉल्यूशन पे आप देखिए क्या बोला, मेरे पास एक एरे गिवन है और मेरे पास एक आइटम है, मेरे को बस बोलना है कि प्रेजेंट और नॉट प्रेजेंट है कि नहीं है।
तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, सिंपल लीनियर Search यूज करूँगा। लीनियर Search अगर मैं उस एरे के ऊपर Search करते जाऊँगा, कोई भी अगर इंडेक्स में मिल जाए तो रिटर्न मैं क्या कर दूंगा, ट्रू, और नहीं तो मैं अगर पूरा एरे ट्रेवर्स करने के बाद भी ना मिले तो मुझे क्या मैं रिटर्न कर दूंगा, मैं फॉल्स रिटर्न कर दूंगा। सिंपल सा कोड है, क्या लिखेंगे आप यहाँ पे, यही लिखेंगे I equal to zero, I less than n, I plus plus, if A R R of I equal to equal to target, return true. और ये पूरा कोड खत्म हो जाने के बाद अगर आपको नहीं मिले तो हम क्या कर देंगे, रिटर्न फॉल्स। बहुत सिंपल कोड है, एकदम सिंपल ये कोड है कि आपका लीनियर Search का कोड है। लेकिन लीनियर Search के कोड को रन करने के लिए आपको कि-, कितना टाइम कॉम्प्लेक्सिटी लगेगा, ओ एन का लगेगा। खैर कि ये भी एक्सेप्टेड है, ये डेफिनेटली एक्सेप्टेड है, लेकिन क्या हम सोच रहे हैं क्या हम इससे थोड़ा बेटर कर सकते हैं क्या, लीनियर Search है क्या हम थोड़ा बेटर कर सकते हैं क्या? तो हम पहले वो सोच लेते हैं। तो ठीक है, देखिए अब म-, मैंने क्या बोला कि मेरे पास जो एरे है वो मेरे पास एक एरे गिवन है। मैं थोड़ा सेकंड टाइप से मैं इसको सोचने का कोशिश कर रहा हूँ। ये मेरा पहला टाइप का था कि मैं कैसे लीनियर Search करूँ। सेकंड टाइप से मैं सोच रहा हूँ कि मेरा एरे है उससे मेरे को हमको क्या फाइंड करना है, आइटम फाइंड करना है। तो आइटम को मतलब वो प्रेजेंट है कि नहीं वो फाइंड करना है। तो क्या मैं इसके लिए, अम, Binary Search यूज कर सकता हूँ? मैं Binary Search यूज कर सकता हूँ, लेकिन Binary Search यूज करने के लिए मेरा मतलब प्राइमरी कंडीशन क्या है कि array must be, primary condition मेरा क्या है कि एरे मस्ट बी सॉर्टेड। जब मेरा एरे सॉर्टेड होगा तभी मैं उसके ऊपर Binary Search परफॉर्म कर पाऊंगा। तो उस केस में मैं क्या कर सकता हूँ कि जो मेरा एरे गिवन है उसको अगर मैं सॉर्ट कर लूँ, फिर उसके बाद मैं Binary Search परफॉर्म करूँ, तो मेरे को आंसर मिल जाएगा कि नहीं मिल जाएगा? पक्का मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा? एरे जो गिवन है वो चाहे सॉर्टेड हो चाहे नॉन सॉर्टेड हो, मैंने अगर फिर से उसके ऊपर सॉर्ट फंक्शन कॉल किया, मैंने उसको सॉर्टेड बना दिया, सॉर्टेड एरे के ऊपर मैं Binary Search लगा रहा हूँ, तो Binary Search से बाइनरी लगाने के बाद या तो ट्रू या तो फॉल्स, मतलब या तो एलिमेंट उसके अंदर होगा नहीं तो नहीं होगा, सीधी सी बात। तो हम ये में अप्रोच जा सकते हैं। लेकिन ये जो सेकंड अप्रोच जो मैंने आपको बोला था, इसके लिए मेरा, मेरा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी देखिए क्या हो सकता है। मेरा टाइम क्या हो सकती है, अगर मैं कोई सॉर्ट फंक्शन यूज करूँ तो वो मेरा ओ एन लॉग एन का चक्कर लगेगा, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या बोला, उसके बाद मैं Binary Search यूज कर रहा हूँ, तो Binary Search मेरा अलग से ओ लॉग एन, तो दोनों मिला के मेरा क्या होगा, ओ एन लॉग एन। तो Binary Search यूज करने के चक्कर में मेरा अल्टीमेटली क्या हुआ कि ओ एन लॉग एन का खर्चा पड़ गया, जहां की मेरे को linear search only O N में दे रहा था। O N is all, O N is better than O N log N. तो हम इस अप्रोच से भी नहीं जा सकते। थर्ड कोई अप्रोच हम सोचते हैं कि इसको क्या कर सकते हैं। अच्छा देखिए, मेरे को एक चीज इन्होंने बोल दिया कि एरे तुम्हारे पास जो गिवन है वो एक्चुअली सॉर्टेड है, लेकिन हमने उसको रोटेट कर दिया है, तो रोटेटेड है।
सॉर्टेड एरे है, लेकिन उस सॉर्टेड एरे को ही हमने रोटेट कर दिया है। ऐसा नहीं कि अनसॉर्टेड एरे को रोटेट कर दिया। तो यहाँ से हम चलिए देखते हैं कि एक दो एग्जांपल से हम समझते हैं कि आखिर क्या हम यूज कर सकते हैं। देखिए एक चीज मेरे को क्या फाइंड करना है, मेरे को इसके ऊपर अगर मैं हमको मेरे को इसके ऊपर Binary Search लगाना है, और Binary Search के लिए मेरा प्राइमरी कंडीशन क्या है कि एरे को मेरे को सॉर्टेड बनना चाहिए। तो अगर कहीं पे मेरा अगर एक नेक्स्ट टास्क में क्या कह सकता हूँ कि अगर ऐसा क्या हो सकता है कि अगर एक सब एरे हो, ठीक है, अगर मेरे को एक सब एरे मिले, उस सब एरे को, वो सब एरे मेरा सॉर्टेड है और उस सॉर्टेड सब एरे के ऊपर मैं अगर Binary Search लगा रहा हूँ, मतलब मेरे पास उस एरे के अंदर एक सब एरे पार्ट है जहाँ पे सॉर्टेड है और वहाँ पे Binary Search लगा रहा हूँ, फिर मैं ट्रू और फॉल्स प्रिंट कर रहा हूँ, तो वो मेरे लिए तो होगा ना, मेरे को अलग से सॉर्ट फंक्शन यूज नहीं करना पड़ेगा। ये वाला आपको अच्छे से अगर समझ में नहीं आएगा, मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ। देखिए यहाँ पे मैं बेसिकली मैं दो केसेस को ले रहा हूँ कि केस वन, केस वन आप समझिए, मेरे पास मैं सोचिए कि मेरा सॉर्टेड और एकदम रोटेटेड करके मेरा ये एरे गिवन है। क्या है array? Two two five six zero zero one, clear? ठीक है। एज ए Binary Search हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम लो पॉइंटर को सेट करते हैं, यहाँ पे हम किसको सेट करते हैं, हाई पॉइंटर को सेट करते हैं। तो यहाँ लो होगा, यहाँ हाई होगा, तो ये मेरा क्या होगा, मिड होगा, ठीक। तो क्या हम यहाँ से देख के ये बोल सकते हैं कि यहाँ पे मेरा क्या हो रहा है कि ए आर आर ऑफ लो, एक केस ले लेते हैं कि जब A R R of low is less than equal to A R R of mid, ये मेरा केस का मेन मतलब इफ कंडीशन है कि अगर ये हुआ तो हम केस वन के अंदर जा रहे हैं। तो इस केस में आप देखिए, इस केस में आप अगर गौर कीजिएगा तो मैंने क्या बोला कि A R array of low से, मतलब इस लो इंडेक्स से मिड वैल्यू क्या बोल रहा है कि A R R of low is less than equal to A R R of mid. अगर ये कंडीशन हुआ तो आप देखिए कि ये वाला पार्ट, मतलब लो से लेके मिड वाला पार्ट, ये पूरा मेरे लिए क्या है, सॉर्टेड है। नेक्स्ट पार्ट सॉर्टेड है कि नहीं ये मेरे को मालूम नहीं है, ये मेरे को मालूम नहीं है, क्योंकि देखिए अगर मैं इसको भी सिक्स कर दूं तो ये मेरा पार्ट सॉर्टेड नहीं है, लेकिन मेरे को इतना पता है कि ये वाला पार्ट तो मेरा सॉर्टेड है पक्का। अगर मेरे को ये पता है कि ये वाला पार्ट मेरा सॉर्टेड है तो मैं इसके ऊपर काम कर सकता हूं, ठीक है। ये वाला पार्ट मेरे को तो पता है ना, अगर ए आर आर ऑफ लो, ये क्या है कि मैं, ये अल्टीमेटली ये कभी भी जो लो से लेके मिड तक, अगर लो का वैल्यू मिड से छोटा हुआ तो यहाँ के बीच में आपको कभी भी ऐसा नहीं मिलेगा। आप सोचिए कि अगर आप सो, आप अगर सोच रहे हैं कि अगर ऐसा हुआ कि two zero five six zero one let's say two, ठीक है, और मेरा, मैंने क्या बोला कि मेरा रोटेशन इसी पॉइंट पे हुआ था, मतलब रोटेशन जीरो वन टू टू, अगर मैं इसको सॉर्टेड इसका जो वर्जन था मैं अगर इसको लिखूँ तो ये मेरा यहाँ पे आएगा और लेफ्ट पार्ट मेरा यहाँ पे आएगा। तो देखिए क्या ये मेरा सॉर्टेड है, ये मेरा सॉर्टेड नहीं है। मेरा ये जो लास्ट का जो फोर पार्ट है यही फोर पार्ट यहाँ पे आ रहा है, तो यही बात, ये वाला पार्ट तो मेरा सॉर्टेड होगा ना, मेन सॉर्टेड जो एरे था वहाँ पे तो ये वाला पार्ट भी सॉर्टेड था, ये वाला पार्ट भी सॉर्टेड था। अल्टीमेटली ये वाला पार्ट, ये नीचे वाला पार्ट यहाँ आ रहा है, ये वाला पार्ट यहाँ आ रहा है। तो मेरे को यहाँ से तो पता ही है कि ये वाला पार्ट मेरा सॉर्टेड होना ही चाहिए। अगर ये वाला पार्ट मेरा सॉर्टेड होना चाहिए तो अगर तो मैं क्या कह सकता हूँ कि लो से लेके मिड तक मेरा सॉर्टेड होगा, ठीक है। लो से लेके मिड तक अगर मेरा सॉर्टेड होगा तो आप बताओ कि मैं इससे, इसके ऊपर क्या आ सकता हूँ कि इसके अंदर अगर टारगेट प्रेजेंट हो तो उसके लिए क्या कंडीशन हो सकता है। इसके अंदर अगर टारगेट प्रेजेंट हो तो उसके लिए क्या कंडीशन, उसके लिए यही कंडीशन होगा ना कि अगर मेरा टारगेट क्या हो रहा है कि ए आर आर ऑफ लो, ठीक है, if it is less than equal to target and and A R R of mid if it is greater than equal to target. इसका मतलब क्या है, इसका मतलब आप बताइए कि इसका मतलब क्या है कि मेरा जो टारगेट है वो इसके ही अंदर है। लो से लेके मिड के बीच मेरे को टारगेट मिल गया, लो से लेके मिड के बीच अगर मेरे को टारगेट मिल गया तो मैं यहाँ पे क्या कह सकता हूँ, मैं ये वाला पार्ट को मैं रिजेक्ट कर दूंगा, जस्ट लाइक मैं Binary Search, ये वाला पार्ट को रिजेक्ट मैं कैसे करूंगा, मैं बस हाई पॉइंटर को मिड माइनस वन पे सेट कर दूंगा, high equal to mid minus one, clear. और अगर ये ना हुआ, सोचे कि यहाँ पे टू टू फाइव सिक्स है और सोचे कि मेरा जो टारगेट वैल्यू है वो टारगेट वैल्यू सोचे कि मेरा वन, टारगेट वैल्यू वन है, मैं थोड़ा फ्रेश करके लिख रहा हूँ। यहाँ पे देखिए क्या बोला मैंने, टू टू फाइव सिक्स और zero one, two two five six zero zero one, okay, two two five six zero zero one. तो मैंने क्या बोला कि सोचिए कि मेरा टारगेट वैल्यू क्या है, टारगेट वैल्यू वन है। तो मैंने क्या बोला कि ये वाला पार्ट तो मेरा सॉर्टेड है, ये मेरे को नोन है। अब देखिए लो से लो अगर मिड से छोटा हुआ तो इसका मतलब क्या है कि ये पूरा पार्ट मेरा पक्का सॉर्टेड ही है, क्योंकि यही पार्ट तो अल्टीमेटली उस एरे से पार्ट से जुड़ेगा क्या आया होगा। देखिए मिड के बाद का क्या पार्ट है ये मेरे को नॉलेज में नहीं है, लेकिन मेरे को इतना कंफर्म है कि अगर लो मिड से छोटा हुआ तो पक्का ये वाला सॉर्टेड होगा ही होगा। क्लियर। अगर ये वाला सॉर्टेड हो रहा है तो मैं क्या कह सकता हूँ, और तो, तो मैं क्या कह सकता हूँ, अगर मेरा टारगेट इसके अंदर हुआ तो मेरा, मैं पूरा अल्टीमेटली नेक्स्ट कॉल मैं इसी पार्ट के अंदर कर लूंगा। नहीं तो अगर मेरा टारगेट जैसे वन है, मतलब इसके अंदर नहीं है, तो उसके इसमें क्या हो रहा है कि टारगेट मेरा लो से भी छोटा हो जा रहा है। अगर ये केस हुआ, टारगेट लो से भी छोटा हो रहा है या फिर मिड से भी बड़ा हो रहा है, अगर ये केस हुआ तो मैं क्या करूंगा, मैं बेसिकली जो मेरा लो पॉइंट है तो मैं इस वाले पार्ट को तो इतना तो मैं कंफर्म हूँ कि यहाँ पे तो वो पक्का नहीं रहने वाला, तो मैं जहाँ पे लो सेट कर रहा था लो को मैं बेसिकली लो को equal to mid plus one कर दूंगा, मतलब इस सेकेंड एरे पार्ट में मैं अब सर्च करने जाऊंगा। तो इसमें क्या लिखूंगा मैं, बस else low equal to mid plus one clear बस यही मेरा केस वन था। अब देखिए केस टू जैसे मैंने क्या बोला, मैंने क्या बोला, अब देखिए। मैंने, मेरे पास मैंने क्या बोला कि मेरा जो पहला केस वन था, मेरा पहला केस वन था क्या था कि अगर मेरा लो वाला जो वैल्यू है वो मिड से अगर छोटा हुआ, लो का वैल्यू नहीं मतलब लो पे जो एलिमेंट है अगर उसका वैल्यू मिड से छोटा हुआ तो हमारा केस वन होगा। लेकिन अब केस टू पे अब देखिए, अब हम केस टू पे क्या कर रहे हैं, मेरा उल्टा भी तो हो सकता है, उल्टा भी तो हो सकता है ना कि लो जैसे लेस देन इक्वल टू, तो इसका ऑपोजिट क्या हो सकता है, low greater than equal to mid. Example example वही पिछला वाला ही ले लेते हैं, जीरो जीरो वन टू। अगर ये मेरा एरे गिवन है, ठीक है, मैंने यहाँ पे लो सेट किया, यहाँ पे मैंने हाई सेट किया, तो मेरा ये क्या होगा, मिड, मेरा मिड तो यही हुआ। अब देखिए क्या आ रहा है ना, A R R of mid, यहाँ पे क्या आ रहा है कि A R R of low is greater than A R R of mid, इतना मेरे को यहाँ पे मिल रहा है। तो मेरा क्या था two five six zero zero one two, और ये मेरा क्या था, मिड था, ये मेरा हाई था, ये मेरा लो था। ओके, तो अब जैसे ये आ गया है, सॉरी, अब जैसे ये आ गया है, तो क्या हुआ है कि देखिए यहाँ पे क्या हुआ कि A R R of mid is less than A R R of low. तो इसका मतलब मेरे को इतना पता है कि ये वाला पार्ट तो सॉर्टेड है नहीं, लेकिन आप देखिएगा कि ये वाला पार्ट हमेशा सॉर्टेड होगा, हमेशा ये वाला पार्ट आपका सॉर्टेड होगा ही होगा। क्यों होगा, आप देखिए, आप सोचिए कि कोई एक रैंडम नंबर लीजिए यहाँ पे, जैसे कोई एक रैंडम नंबर लीजिए, आप सोचिए कि आप क्या कह, आप अगर बोलना चाहते हैं कि ये वाला पार्ट मैं मानता नहीं हूँ कि ये वाला पार्ट मेरा सॉर्टेड होगा, तो सोचिए कि मैंने यहाँ पे वन पुट कर दिया, मैंने यहाँ पे वन पुट कर दिया, तो मेरा बेसिकली क्या हो रहा है, मेरा अल्टीमेटली जो आ, मतलब एरे का जो पाइवट पॉइंट था, मतलब जहाँ से वो सॉर्टेड हुआ था, तो सोचिए कि ये वाला पार्ट मेरा इनिशियली सॉर्टेड था, वो पहले जीरो था, मैंने इसको वन कर दिया। जब मैंने इसको वन कर दिया तो मैं मेरा अल्टीमेटली क्या आएगा, वन जीरो वन टू, जो मेरा मेन सॉर्टेड एरे फॉर्म होगा टू फाइव सिक्स। अब बताइए ये वाला क्या आपका सॉर्टेड एरे फॉर्म हो रहा है, नहीं हो रहा है ना। तो इसीलिए मैंने बोला कि ये वाला पार्ट हमेशा जीरो जीरो वन टू, ये हमेशा के लिए ये वाला पार्ट मेरा सॉर्टेड रहने वाला है। क्लियर, ये वाला पार्ट हमेशा के लिए सॉर्टेड नहीं होने वाला है। ओके, तो इस केस में क्या आ रहा है कि मिड टू हाई वाला पार्ट मेरा सॉर्टेड है, तो मेरे को ये वाला पार्ट मेरे नॉलेज में आ गया कि ये वाला पार्ट सॉर्टेड है, तो मैं इसके ऊपर Binary Search लगा दूंगा। ठीक है, तो मैं कैसे लगाऊंगा, तो मेरे को क्या कंडीशन चेक करना होगा, क्या जो, जो टारगेट का वैल्यू है, सोचिए कि जो टी है, क्या ये greater than equal to mid है, मतलब array of mid definitely, and and क्या वो T less than equal to high array of high है, अगर है तो आप क्या कीजिएगा, मतलब इसके अंदर है तो मैं क्या करूँगा, मैं बेसिकली लो को मिड प्लस वन सेट कर दूंगा, मतलब अब मैं यहाँ से ढूंढना स्टार्ट करूँगा इस नेक्स्ट एरे से पार्ट। और अगर ये नहीं है तो मैं क्या कर दूंगा, मैं इस पार्ट को रिजेक्ट कर दूंगा, two five six zero zero one two. जैसे मैंने क्या बोला, ये वाला पार्ट मेरे को पता है कि जैसे सॉर्टेड है, ये वाला पार्ट बेसिकली ये वाला पार्ट ही मैं ले रहा हूँ कि ये वाला पार्ट मेरा सॉर्टेड है पता है। तो अब क्या बोला कि अगर इसके अंदर वो प्रेजेंट नहीं है तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं इस वाले पार्ट पे मैं सर्च कर सकता हूँ, मैं नेक्स्ट इस वाले पार्ट पे सर्च करूंगा, मेरे को पता है, मेरे को पता नहीं कि ये अल्टीमेटली क्या होगा, यहाँ पे सॉर्टेड है कि नहीं है। तो मैं यहाँ से क्या सक, क्या, क्या कर सकता हूँ, मैं यहाँ पे एक काम कर सकता हूँ कि मैंने क्या किया, मेरा ये वाला पार्ट पे जब नहीं है तो मैं इसके ऊपर नेक्स्ट मेरा सर्चिंग परफॉर्म करूंगा। तो मैं क्या कर दूंगा, मेरा high equal to mid minus one, बस इतना सा कोड है, इतना सा ही कोड है मेरा, ठीक है। इसके बाद देखिए, इसके बाद एक स्पेशल केस हो जाता है। स्पेशल केस मेरा क्या आ जाए, special case basically special case नहीं है, मैं ये पूछ रहा हूँ कि जब सोचिए कि एरे अंदर डुप्लीकेट है, एरे के अंदर जब डुप्लीकेट है, डुप्लीकेट कैसे है कि देखिए one zero one one one, सोचिए कि ये मेरा गिवन एरे है, ठीक है। तो यहाँ पे देख रहे हो कि आप कितने यहाँ पे डुप्लीकेट सारे हैं, तो ये मेरा क्या होगा, हाई है, ये मेरा क्या है, लो है, ये मेरा क्या है, मिड है। तो मैं जब Binary Search इनिशियली इस पूरे एरे के ऊपर कॉल कर रहा हूँ तो मैं क्या देख रहा हूँ कि मेरा लो का वैल्यू और हाई का, मिड का वैल्यू, लो का वैल्यू और मिड का वैल्यू दोनों एकदम बराबर हो रहा है। दोनों बराबर हो रहा है मतलब क्या हो रहा है कि पक्का इस लो के बाद कहीं से ही एक, एक पोजीशन है जहां से ये एरे को मतलब चेंज किया गया है, यहाँ पे इसको एरे को कन्वर्ट किया गया है, मतलब रोटेट किया गया है। तो मैं क्या कह सकता हूँ कि ये वाला पार्ट पक्का शायद इन लोगों से किसी, इनके बाद के किसी के साथ तो ये डुप्लीकेट होगा, तो मेरे को ये वाला पार्ट देखने का कोई ज़रूरत है नहीं। मैं नेक्स्ट मतलब नेक्स्ट एरे के बाद, मतलब इस लो को छोड़ के मैं नेक्स्ट इस पूरे पार्ट के ऊपर मैं अपना Binary Search कॉल कर दूंगा। क्या बोला आपको समझ में आया? मैं क्या कह रहा हूँ कि जब मैं देख रहा हूँ कि A R R of mid और लोकेलिटी इक्वल टू लो हो रहा है, और दूसरी बात देखिए सबसे ऊपर वाला मेरा जो कंडीशन होगा वो क्या होगा कि हम पहले सबसे पहले क्या चेक करते हैं Binary Search में कि मिड का वैल्यू और टारगेट का वैल्यू मैच नहीं कर रहा, जब मैच कर जाए तो हम रिटर्न ट्रू कर देते हैं। तो अब हमको पता है कि ये तो, ये दोनों तो पक्का टारगेट नहीं होगा। अब जब लो और मिड बराबर का हो गया तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि यहाँ पे डुप्लीकेट है, डुप्लीकेट एरे के अंदर डुप्लीकेट है, तो इस डुप्लीकेट के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए क्या किया कि मैं इस, इसको मैं रिजेक्ट कर देना क्योंकि ये तो ऑलरेडी मतलब टारगेट से बराबर है ही नहीं। तो मैं क्या कर रहा हूँ, इस वाले पार्ट को छोड़ के मैं रेस्ट ऑफ द एरे मैं इसको कॉल कर दूँ। तो उसके समय मैं क्या करूंगा, मैं लो प्लस प्लस कर दूंगा, बस सिंपल बात, ठीक है। और कंटिन्यू लूप दे दूंगा, कंटिन्यू कंडीशन दे दूंगा ताकि नेक्स्ट इटरेशन में कन्वर्ट हो जाए। बस इतना सा ही कोड है और कुछ है नहीं। मैं आपको कोड इसको फ्रेशली मैं आपको कोड यहाँ पे लिख के दे रहा हूँ, देखिए। तो मेरे को क्या रिटर्न करना है, एक बुलियन वैल्यू रिटर्न करना है, मैं इसको बीन सर्च करके मैं लिख रहा हूँ, ठीक है। मेरे पास क्या गिवन है, मेरे पास एक नम्स एरे गिवन है और मेरे पास क्या है, एक टारगेट वैल्यू गिवन है। तो मेरा पहला काम क्या रहेगा, लो और हाई पॉइंटर सेट करो। तो लो मेरा कहाँ पे सेट होगा, जीरो पे। हाई मेरा कहाँ पे सेट होगा, nums dot size minus one पे, या फिर एन माइनस वन, आपकी मर्जी, ठीक है। उसके बाद उसके बाद हम क्या करेंगे, हम अपना Binary Search, देखिए Binary Search दोनों मेथड से कॉल हो सकता है, इटरेटिव और रिकर्सिव। आप इटरेटिव मेथड कीजिए, फालतू का रिकर्सन स्टैक क्यों मतलब स्पेंड होगा, ठीक है। तो low less than equal to high, हम क्या फाइंड करेंगे, हम पहला हमारा मिड, मिड हम क्या लिख रहे हैं, देखिए मिड को मैं ऐसे लिख रहा हूँ, low plus high minus low by two. ऐसे लिखने का एक ही कारण है ताकि इंटीजर ओवरफ्लो, एडिशन जो ओवरफ्लो होता है वो ना आए, ठीक है, अरिथमेटिक ओवरफ्लो बेसिकली वो मेरे ना आए, इसलिए मैं ऐसे लिख रहा हूँ, ठीक है। फिर मेरा फर्स्ट केस क्या रहेगा, मैं चेक करूंगा कि, कि ये जो मिड वैल्यू है क्या ये बराबर का टारगेट है। अगर मेरे को टारगेट है मतलब मेरे को आइटम मिल गया तो मैं क्या कर दूंगा, मैं रिटर्न ट्रू कर दूंगा, ठीक है। दूसरी बात मैंने क्या बोला कि जब एरे पे डुप्लीकेट प्रेजेंट है, वो डुप्लीकेट मैं कैसे देख रहा हूँ कि नम्स ऑफ लो जब मेरा equal to equal to nums of mid हो रहा है तो उस केस में मैं क्या कर रहा हूँ, उस केस में मैं लो प्लस प्लस कर दे रहा हूँ और मैं कंटिन्यू लूप चला दे रहा हूँ। कंटिन्यू मतलब क्या होगा, इसके नीचे और जाएगा नहीं, लो प्लस प्लस कर दिया तो रेस्ट पार्ट के ऊपर, मतलब जैसे वहाँ पे क्या था one zero one one one, ठीक। तो यहाँ पे मेरा मिड था, ये मेरा लो था, तो ये दोनों बराबर हो गया। मैंने क्या बोला कि इसको मैं रिजेक्ट कर दे रहा हूँ और मैं बाकी एरे के ऊपर काम करता हूँ। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, मेरे को लो को ही प्लस प्लस कर देना पड़ेगा और ताकि चाकी और नीचे ना जाए तो इसके लिए मैं यहाँ से कंटिन्यू लूप दे दे रहा हूँ। क्लियर, ठीक। उसके बाद जो मेरा केस वन, केस वन मेरा क्या था, केस वन मेरा ये था कि nums of low if it is less than equal to nums of mid, nums of low is less than equal to nums of mid. इसका मतलब क्या है कि लो से लेके मिड तक पाथ मेरे को पता है कि वो सॉर्टेड है। अगर ये मेरे को पता है तो मैं क्या चेक करूंगा कि मेरा जो टारगेट वैल्यू है, if target if it is greater than equal to nums of low and and target if it is less than equal to nums of mid, तो मतलब ये मेरे लेफ्ट हाफ के, लेफ्ट हाफ के अंदर पक्का टारगेट कहीं ना कहीं प्रेजेंट है। तो मैं क्या कर दूंगा, high equal to mid minus one set कर लिया, ठीक। फिर उसके अंदर मैं एल्स, एल्स लूंगा कि अगर उस, उस हल मतलब लेफ्ट हाफ पे नहीं है तो पक्का राइट हाफ पे है, तो राइट हाफ के लिए क्या कंडीशन होता है, low equal to mid plus one. Clear, ये मेरा हो गया केस वन, ठीक है। उसके बाद मेरा केस टू, मतलब जब लो, लो टू गेट, मतलब केस टू मतलब क्या है कि जब मेरा मिड से हाई वाला पार्ट सॉर्टेड है, तो उस केस में मैं क्या चेक करूंगा, उस केस में मैं यही चेक करूंगा कि if target क्या ये greater than equal to nums of mid है, एंड एंड उसके साथ ही और एक कंडीशन भी चेक करना है, क्या ये, क्या जो num, nums of high है क्या ये greater than equal to target है, अगर है तो आप क्या कर दो, राइट हाफ के ऊपर नेक्स्ट कॉल कर दो, मतलब लो इक्वल टू आप मिड प्लस वन कर दो, और अगर नहीं है तो पक्का मेरा लेफ्ट हाफ पे ही कहीं ना कहीं होगा, वो बाद में देखा जाएगा क्या होगा, तो high equal to mid minus one. देखिए कुछ सवाल यहाँ पे नहीं पूछने चाहिए क्योंकि अगर आप पूछोगे तो फालतू का आपको नुकसान ही होगा। जैसे ये एल्स लूप के अंदर आपको पता कैसे कि ये यहाँ पे होगा ही होगा, वो हो ही जाएगा, कहीं ना कहीं तो होगा ही भैया, अगर नहीं होगा तो क्या, ठीक है। तो जब ये वैल्यू, ये मेरा basically case one case two हो गया, ये आपको समझ में आया ये क्यों लिखा, ये भी आपको समझ में आ गया, ये तो नॉर्मल डिफॉल्ट स्टेप है बेसिकली। तो इतना कर लेने के बाद अगर स्टिल हमको ये ना मिले, अगर हमको आइटम ना मिले तो हम लास्ट में रिटर्न फॉल्स कर देंगे। क्लियर, बस इतना सा थ्योरम, इतना सा था मेरा कोड, और यहाँ पे और कुछ नहीं है। तो आपको समझ आया कि हमने Binary Search को कैसे इंटेलिजेंटली यूज किया, ये आपको अच्छे से शायद समझ में आ गया होगा। ऐसे प्रॉब्लम मैंने बोला ना, ऐसे स्टार्टर टाइप प्रॉब्लम ये आ सकता है, ठीक है। तो चलिए इसके बाद बात कर लेते हैं कि टाइम कम्प्लेक्सिटी क्या होगा। देखिए टाइम कम्प्लेक्सिटी तो हमेशा जो होते रहा है, हमने सिंपल यहाँ पे और कुछ एक्स्ट्रा लाइन लिखा है क्या, और कुछ एक्स्ट्रा लाइन है यहाँ पे, ये बस एक एक्स्ट्रा लाइन है नॉर्मल। अगर हम Binary Search को अगर छोड़ भी दे, ये एक मेरा एक्स्ट्रा लाइन है जो कि सिंपल ओ वन हमको दिख ही रहा है, कांस्टेंट टाइम वाला पार्ट है। बाकी दोनों पार्ट में और कोई आप देखिए सारा कांस्टेंट टाइम वाला है। तो Binary Search का जो बेसिकली एल्गोरिथम में लगता है कि इसका ओ लॉग एन में हो जाएगा, लेकिन वर्स्ट कंडीशन में ये ओ एन भी जा सकता है, वर्स्ट कंडीशन में ये ओ एन भी जा सकता है। कैसे जा सकता है, सोचिए कि पूरा एरे ही ऐसा कुछ है, वन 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 वन। अगर मेरा पूरा एरे ही मतलब एक ही इंटीजर है और सोचिए कि मेरा टारगेट क्या है, टारगेट मेरा टू है, तो अगर ऐसा सीन हुआ तो ये पूरा यहाँ से यहाँ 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 पूरा ये मतलब चेकिंग होगा, यहाँ पे चेक होगा, फिर यहाँ पे चेक होगा, फिर यहाँ ऐसे चेक करते करते जब पूरा एरे खत्म हो जाएगा, मतलब अल्टीमेटली जब लो मेरा ग्रेटर देन है तो ये ब्रेक हो जाएगा और यहाँ से फॉल्स आएगा। तो इसीलिए इसको पूरा एरे ही ट्रेवर्स करना, जैसे वर्स्ट कंडीशन होता है Binary Search के केस में, ठीक है। फिर बात कर लेते हैं स्पेस कम्प्लेक्सिटी। दिख ही रहा है आपको, कोई हम एक्स्ट्रा स्पेस यहाँ पे यूज़ किए नहीं है, इसलिए मैंने बोला कि रिकर्सन यूज़ करने का जरूरत नहीं है, तो वो वन में आपका काम हो जाएगा, क्योंकि हमने यहाँ पे इटरेटिव यूज़ किया, क्लियर।
ठीक है, I hope आपको ये अच्छे समझ में आ गया होगा। तो अब हम चलते हैं कि अपने LeetCode में इसको कोड करके देखते हैं कि ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। मैं अब अपने LeetCode पे आ चुका हूँ, तो चलिए इसको कोड करते हैं। तो पहला चीज़, मैं अपना लो पॉइंटर, इसको मैं एलो दे देता हूँ ताकि लिखने में ठीक है, और एज दे देता हूँ कि हाई मेरा जो पॉइंटर है वो nums dot size minus one, clear. फिर while low less than equal to high, हम क्या चेक करेंगे, मेरे को मिड वैल्यू चाहिए, एम इक्वल टू मैंने क्या बोला, low plus high minus low by two, ठीक है। फिर मैं क्या चेक कर रहा हूँ कि नम्स ऑफ मिड अगर ये मेरा टारगेट के बराबर हो गया तो आप यहाँ से रिटर्न कर दो ट्रू, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या बोला कि अगर nums of low, nums of low अगर ये मेरा equal to equal to nums of mid हुआ तो इसका मतलब क्या है कि एरे के अंदर डुप्लीकेट प्रेजेंट है, तो मैं लो प्लस प्लस कर दूंगा और कंटिन्यू कर दूंगा यहाँ से, क्लियर। फिर मेरा मेन क्या हो रहा है, केस वन, जब nums of low is less than equal to nums of mid, उस केस में मैंने क्या बोला, मेरे पास दो, दो कंडीशन हो रहा है, या तो वो लेफ्ट हाफ पे होगा नहीं तो राइट हाफ पे होगा। तो मेरा लेफ्ट हाफ यहाँ पे सॉर्टेड है, तो मैं यहाँ से चेक कर सकता हूँ कि क्या मेरा target is it greater than equal to nums of low and and target is it less than equal to nums of mid. मतलब अगर ये कंडीशन फॉलो हुआ तो उसका मतलब क्या है कि ये मेरा लेफ्ट हाफ पे ही है, तो फिर हम यहाँ से कैलकुलेट कर देंगे हाई इक्वल टू मेरा क्या होगा, मिड माइनस वन, ओके। मैं इसको बार बार मिड लिख दे रहा हूँ, सॉरी, और ये हाई भी नहीं है, ये मेरा एच, ओके, ठीक है। फिर हम एल्स में क्या होगा, तो उसका मतलब नहीं होगा, वहाँ पे नहीं है तो राइट हाफ पे है, राइट हाफ पे है तो हम इसको एम प्लस वन कर देंगे, ठीक है। एल्स, एल्स हमने क्या बोला कि मेरा राइट हाफ सॉर्टेड है, तो राइट हाफ सॉर्टेड है इसके लिए हम क्या देख रहे हैं कि क्या जो मिडिल वैल्यू है क्या वो टारगेट से छोटा है, एंड जो एरे के अंदर जो हाई वैल्यू है क्या वो टारगेट से बड़ा है। तो अगर ये कंडीशन हुआ तो हम क्या कर देंगे, हम लो को मिड प्लस वन कर देंगे, एम प्लस वन, और अगर वो नहीं हुआ तो इसका मतलब मेरा जो एच होगा वो एम माइनस वन होगा, ठीक है। इतना शायद आपको समझ आ गया होगा। और अगर पूरा लूप पे भी इसको अगर ना मिले तो हम यहाँ से रिटर्न फॉल्स कर देंगे, ठीक है।
तो फिर से बता दे रहा हूँ, पहले हमने दो पॉइंटर लिए, ठीक है, और low less than equal to h जो हम Binary Search में जैसे करते हैं। फिर एम मिड वैल्यू हमने लिया, चेक कर रहे हैं कि टारगेट के अंदर है कि नहीं, है तो ट्रू रिटर्न करो। अगर लो मतलब ये डुप्लीकेट केस देख रहे हैं, डुप्लीकेट है तो लो को एक स्टेप हम बढ़ा दे रहे हैं और रेस्ट पार्ट के ऊपर हम कॉल कर रहे हैं, इसलिए कंटिन्यू, ठीक है। अगर ये कंडीशन फॉलो हुआ कि low less than equal to m, इसका मतलब लेफ्ट वाला पार्ट मेरा सॉर्टेड है, लो से मिड तक मेरा वाला पार्ट सॉर्टेड है। अगर लो से मिड तक पार्ट में अगर ये टारगेट रिलाई किया तो हम क्या कर रहे हैं, हम लेफ्ट पार्ट पे ही नेक्स्ट इटरेशन में हम उसको कॉल कर रहे हैं high equal to m minus one, ठीक है, नहीं तो मेरा राइट हाफ पे एम प्लस वन, ओके। अगर वो नहीं हुआ, जैसे मेरा राइट हाफ अगर मेरा सॉर्टेड पार्ट है तो राइट हाफ अगर सॉर्टेड पार्ट है तो हम चेक कर रहे हैं कि राइट हाफ के अंदर है कि नहीं, तो nums of m less than equal to target और nums greater than equal to target, तो हम लो को एक स्टेप बढ़ा दे रहे हैं, मिड मिड प्लस वन कर रहे हैं, नहीं तो अगला लेफ्ट हाफ पे कहीं ना कहीं होगा तो high equal to m minus one पूरा अगर हो जाए, अगर इसको ना मिले तो हम रिटर्न फॉल्स कर देंगे। चलिए देखते हैं इसको रन करके, ठीक है, तो ये मेरा एक्सेप्ट हो गया। अब इसको सबमिट करके देखते हैं। Okay, so it is accepted. I hope आपको ये कोड अच्छे से समझ में आ गया होगा। एक दो बार अपने से ट्राई कीजिए। आप तो केस वन केस टू करके दो ड्राई के मतलब दो एग्जाम्पल लेके आप अपने खुद से करने का कोशिश कीजिए, देखिएगा आपको बहुत अच्छे से इस कोड को समझ में आएगा, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.